तो आज हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करते हैं, chapter 9 है जिसका नाम है straight lines class 11th maths NCERT। अच्छा चैप्टर है ये। चैप्टर जो आएगा ना कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के अंदर आएगा, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के अंदर। हम वैसे भी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री टेंथ में पढ़े हैं, पढ़े हैं ना। तो थोड़ा मैं टेंथ में जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़े थे, जैसा कि डिस्टेंस फार्मूला पढ़े थे, हम सबको याद है डिस्टेंस फार्मूला। क्या है फार्मूला बोलो? एक मान के चलो एक लाइन है, समझो लाइन है, ये पॉइंट्स गिवन है, पी है मान के चलो एक्स वन वाई वन, और क्यू पॉइंट्स गिवन है मान के चलो एक्स टू वाई टू। तो डिस्टेंस कैसे मालूम करते, पी क्यू क्या होता है अपने को मालूम है, अंडर रूट क्या होता x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square होता। या इसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, ये अंडर रूट के अंदर, और बोल के हम ये भी बोल सकते हैं, राइट। अगर मान ये ये लाइन कहाँ थी, कोऑर्डिनेट एक्स वाई प्लेन पे थी, किस पे थी, एक्स वाई प्लेन पे, यानी कार्टेशियन प्लेन पे, ये एक्स एक्सिस ये वाई एक्सिस। मान के चलो ये अगर लाइन अगर ओरिजिन से अगर पास हो रही, लाइन ओरिजिन से पास हो रही, ओरिजिन पे एक्स भी जीरो होता वाई भी जीरो होता, यहाँ पे पी के कोऑर्डिनेट एक्स कॉमा वाई है समझो, तब क्या होती इसकी डिस्टेंस, ओ पी की डिस्टेंस, ओ से पी तक की डिस्टेंस क्या होती, under root x square plus y square होती, ठीक है। यहाँ से ये एक बात आ गई, ये फार्मूला है, ठीक है। फिर हम टेंथ में क्या देखा था हमने, सेक्शन फार्मूला देखे थे हम, सेक्शन फार्मूला आपने को मालूम है ना सेक्शन फार्मूला, यस। अगर मान के चलो एक लाइन है समझो, ये लाइन है, यहाँ पी कोऑर्डिनेट्स है समझो एक्स वन वाई वन है, और यहाँ पे क्यू कोऑर्डिनेट्स है मान के चलो एक्स टू वाई टू है। ये जो है यहाँ डिवाइड कर रही, एम रेशियो एन में डिवाइड कर रही। यहाँ पे क्या है मान के चलो ए है समझो, क्या है एक्स कॉमा वाई, तो ए के कोऑर्डिनेट्स कैसे मालूम करते, मीन्स एक्स और वाई कैसे मालूम करते। अब एक्स मालूम करना है, कैसे मालूम करते, एम एक्स टू, अपने को मालूम है ना, M x two plus N x one, N x one divided by M plus N. और वाई कैसे मालूम करते बोलो, वाई कैसे मालूम करते अपने को मालूम है, वाई क्या होता एम वाई टू, क्या होता M y two plus N y one, N y one divided by M plus N. अब ये एम रेशियो एन एन में डिवाइड करें, अब थोड़े टीचर्स आपको M one ratio M two बोलते, ऐसे तो एम वन बोले तो एम एम पे एम वन आएगा, एन पे एम टू आएगा, ठीक है। ये सेक्शन फार्मूला हमारे को मालूम। इसी का स्पेशल केस था, अगर ये यानी मिड पॉइंट से फॉर्म होती, मान के चलो ये पॉइंट है P x one y one है, और ये पॉइंट है क्यू, क्या है एक्स टू है X two Y two है। ये मिड पॉइंट से यानी एम जो है एन के बराबर आ रहा है, if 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 M जब एन के बराबर आ रहा, एम जब एन के बराबर आ रहा, तब यहाँ से मिड पॉइंट फॉर्म बोल के हम बताते थे। हम एक्स कैसे मालूम करते थे, X one plus X two by two, और वाई कैसे मालूम करते थे, Y one plus Y two by two, right ना। ये कौन सी फॉर्म थी, मिड पॉइंट फॉर्म। ये सारी चीज़ें देखी हम। तो मैं यहाँ पे क्या डिस्कस किया सबसे पहले आपको, डिस्टेंस फार्मूला। डिस्टेंस फार्मूला क्या है, ये फार्मूला है यहाँ पे X two minus X one whole square plus Y two minus Y one whole square under root, या X one minus X two बोलो एक ही बात। ये डिस्टेंस फार्मूला है। अगर लाइन ओरिजिन से पास हो रही, ओपी की डिस्टेंस मालूम करने के लिए अंडर रूट क्या होता है formula, X square plus Y square होता है। यहाँ से एक बात आ गई। फिर हम सेक्शन फार्मूला इंटरनली किसका है, इंटरनली है, देखिए इंटरनली, इंटरनली डिवाइड हो रहा है, इंटरनली एम रेशियो एन दिख रहे हैं हम। एक्सटर्नली का क्या होता है, माइनस होता है, जहाँ प्लस है वहाँ माइनस होता है, जहाँ प्लस है वहाँ माइनस होता है एक्सटर्नली का, ठीक है। हम सेक्शन फार्मूला किसमें, इंटरनली में एक्स ऐसे मालूम करते और वाई ऐसे मालूम करते। अगर एम एन के बराबर हो रहा है, यहाँ पे बोले इफ एम एन के बराबर यानी mid point form, mid point form, तो फार्मूला एक्स ऐसे मालूम करते और वाई ऐसे मालूम करते। हम स्ट्रेट लाइन जो है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के अंदर देख रहे। अब ये जो भी बोला मैं डिस्टेंस फार्मूला, सेक्शन फार्मूला और ये मिड पॉइंट फॉर्म जहाँ पे फॉर्म है, ये मिड पॉइंट फॉर्म जो फॉर्म है ना, ये सारी चीज़ें हम कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के अंदर हम देखें। फिर इसके इससे हटके अगर बात करूँ मैं तो हम कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के अंदर एरिया ऑफ ट्रायंगल भी हमने देखा है, राइट ना। एरिया ऑफ ट्रायंगल हम डिस्कस करें हैं कब, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के अंदर। एरिया ऑफ ट्रायंगल का कब क्या होता है, when three points are given. अब मान के चलो ये मेरा ट्रायंगल है, ए ये है, बी ये है, सी ये है। ए के कोऑर्डिनेट्स मान के चलो एक्स वन है, वाई वन है, और बी के क्या है, एक्स टू है, वाई टू है कोऑर्डिनेट्स, और सी के क्या है, एक्स थ्री है, वाई थ्री है, ठीक है। Area of triangle when three points are given, formula क्या होता है, बोलिए बोलिए बोलिए। अब देखो area of triangle A B C, क्या area of triangle A B C क्या होता है, बोलो हाफ हाफ हाफ, राइट ना। एक्स वन उसके बाद Y two minus Y one, Y two minus Y three plus X two, इसके बाद क्या आता Y three minus Y one plus X three, इसके बाद क्या आता Y one minus Y two, right ना, ठीक है। आपने मालूम है X one Y two minus Y three plus X two Y three minus Y one plus X three Y one Y one minus Y two. Mod लगाते हैं, मॉड लगाते हैं, मॉड इसलिए लगाते हैं कि एरिया कभी नेगेटिव नहीं होता, एरिया जो है नेगेटिव नहीं होता। अगर इसके अंदर नेगेटिव वन बाई टू या मॉड के अंदर मान के चलो फिफ्टी सेवन है तो ये नेगेटिव क्वांटिटी मॉड जो है पॉजिटिव करता, तो एरिया कभी नेगेटिव नहीं होता। ये फार्मूला एरिया ऑफ ट्रायंगल का हम देखिए हम। और हम वहाँ ये भी देखे थे हम एरिया ऑफ ट्रायंगल जीरो होता, कब होता, points are collinear, points are collinear. अब कोलिनियर पॉइंट्स बोले तो एक ही लाइन पे लाई करना। अब देखो यहाँ पे थ्री पॉइंट्स लाई कर रही है, वन टू थ्री, ये यहाँ है समझो, बी यहाँ पे, सी यहाँ पे समझो। Area of triangle zero एरिया ऑफ ट्रायंगल यानी जीरो कब हो रहा, when points are collinear, collinear, collinear बोले तो एक ही लाइन पे पॉइंट लाई करना। अब नॉन कोलिनियर, नॉन कोलिनियर जैसा ये है, देखो यहाँ पे ए पॉइंट है, यहाँ पे बी है, यहाँ पे सी, पॉइंट्स जो है डिफरेंट है, यानी अलग अलग है, अलग आड़े टेढ़े है पॉइंट। तो कोलिनियर, कोलिनियर पॉइंट्स, कोलिनियर पॉइंट्स का एरिया क्या होता है, जीरो होता है। नॉन कोलिनियर पॉइंट्स में हमारा ट्रायंगल बनता है, ठीक है। ये सारी चीजें जितना भी मैं डिस्कस किया मैं, ये सारी चीजें टेंथ में हम देखे थे। तो अब हम टॉपिक को डिस्कस करते हैं। स्लोप ऑफ अ लाइन देखना है हमारे को। कौन सा चैप्टर देख रहे हैं हम? अब तक मैं जितना भी डिस्कस किया आपको डिस्टेंस फार्मूला रहंदे, सेक्शन फार्मूला इंटरनली डिवाइड का, या मिड पॉइंट फॉर्म रहंदे, या एरिया ऑफ ट्रायंगल रहंदे, ये सारी चीज़ें टेंथ में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में देखे थे हम। अब हम स्ट्रेट लाइन, हमारा जो चैप्टर है ना स्ट्रेट लाइन, उसमें सबसे फर्स्ट जो कॉन्सेप्ट आएगा स्लोप का आएगा, स्लोप ऑफ अ लाइन। हम चैप्टर का नाम क्या है यहाँ पे लिखा था मैं, स्ट्रेट लाइन। जो लाइन होगी यानी जो स्ट्रेट लाइन होगी वो एक्स वाई प्लेन पे होगी, देखो यानी कार्टेशियन प्लेन पे होगी। अपने को बात मालूम ना, एक्स वाई प्लेन है, एक्स वाई प्लेन बोलो या कार्टेशियन प्लेन बोलो, ठीक है। अब स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन इस पर बात होगी, वो लाइन या ऐसे नॉन वर्टिकल होगी या ऐसे वर्टिकल होगी या ऐसे हॉरिजॉन्टल होगी। तो जो भी स्ट्रेट लाइन है वो टू डायमेंशनल के अंदर बात हो रही है, यानी एक्स वाई प्लेन पे, एक्स वाई प्लेन पे बात हो रही है देखो हमारी, ठीक है, ठीक है। स्लोप ऑफ अ लाइन, अब क्या देख रहे हैं, slope of a line. Slope बोले तो मालूम हमारे को, राइट ना। स्लोप, अब घर बना रहे एक स्लोप देते बाइक ऊपर लाने के लिए वगैरह, या अगर हम पार्क में वगैरह गए तो बच्चों के लिए वहाँ पे स्लोप होता। स्लोप बोले तो ढलवान बोले सर का है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। स्लोप के बारे में हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे ऑलरेडी मैं यहाँ पे डेफिनेशन लिखा हुआ हूँ, थोड़ा मैं डिस्कस करूंगा। Slope, slope of a line, slope को जो है स्मॉल एम से डिनोट करते हैं, स्मॉल एम से डिनोट करते हैं, ठीक है। यहाँ पर इन केस, इन केस ये एक्स वाई प्लेन है समझो, ये एक्स वाई आपकी जो है प्लेन है, यहाँ पे एक लाइन पास हो रही है समझो, लाइन पास हो रही है, ये लाइन है, ये लाइन एल वन है समझो, ये लाइन एल है समझो, ठीक है, ठीक है, ठीक है। इस लाइन का एल का स्लोप मालूम करना है, एल का स्लोप मालूम करना है। यहाँ पर एक्स पॉजिटिव होता है, राइट ना, इधर एक्स नेगेटिव होता। Positive direction of x axis के साथ एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अगर थीटा यानी एंगल अगर गिवन अगर रहा तो अगर आप टेन अगर टेन अगर फंक्शन ले लिए तो स्लोप मालूम हो जाएगा। मान के चलो ये जो एंगल है, ये एंगल सपोज करो 45 है समझो, इस लाइन का स्लोप मालूम करना है मेरे को, इस लाइन का स्लोप मालूम करना एल का, ठीक है। तो मैं अभी क्या बताया मैं, पॉजिटिव डायरेक्शन आप इधर एक्स पॉजिटिव होता, इधर एक्स डैश बोले तो इधर नेगेटिव होता। Positive direction of x axis के साथ एंटी क्लॉकवाइज में, एंटी क्लॉकवाइज मेजर में जो एंगल अगर थीटा अगर गिवन रहा, एंगल गिवन रहा तो उस पर टेन फंक्शन ले लो, सीधा सीधा इस लाइन का स्लोप आएगा। अब यहाँ पे सपोज करो ये थीटा एंगल 45 है समझो, तो इस लाइन का स्लोप टेन 45 तो मीन्स 1 हो गया। तो इसका आंसर कितना आएगा, मैं बोलूंगा मैं एम स्लोप कितना आएगा, 1 आएगा, राइट ना। इस बात को मैं यहाँ पे लिखा हुआ हूँ।
If theta is the inclination, inclination बोले तो लाइन, लाइन का झुकाव कितना है, ये लाइन है कितना झुकाव है, कितना झुकी हुई है आपका लाइन एल, ठीक है। Then tan theta is called the slope, और स्लोप का और एक नेम है उसे ग्रेडियंट भी बोलते ऑफ द लाइन, ठीक है ना। अरे कुछ दिमाग खराब कर लेना नहीं है। यहाँ पे देखो एक्स वाई प्लेन पे लाइन लिया हूँ एल, एल, इस लाइन का स्लोप मालूम करना है, इस लाइन का स्लोप मालूम करना है। Positive direction of X axis के साथ एंगल, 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 अगर एंगल गिवन रहा तो टैन ले लेना, स्लोप को इस स्मॉल एम से डिनोट करते हैं। अब अपने को मालूम ये लाइन है, समझो ये लाइन का पूरा यहाँ से यहाँ तक एंगल कितना बढ़ता, 180 बढ़ता। अरे राइट ना, राइट ना, राइट राइट राइट। अगर ये मान के चलो ये थीटा हुआ तो रिमेनिंग ये यहाँ से यहाँ तक क्या 180 माइनस थीटा होता? यस होता। क्यों? ये पूरी लाइन का, अब ये पूरी लाइन का, अरे अपने को मालूम है ना ये लाइन है, समझो ये लाइन का पूरा यहाँ से यहाँ तक एंगल कितना होता, 180 होता। अब ये लाइन पे यहाँ पे डिवाइड कर रहे हैं हम, यहाँ से यहाँ तक थीटा अगर हो गया तो रिमेनिंग जो भी बचा 180 में माइनस थीटा होगा ना, वो बात को यहाँ पे लिखा मैं, यहाँ से यहाँ तक अगर थीटा है मेरा तो रिमेनिंग यहाँ से 180 माइनस थीटा होगा, ठीक है ठीक है ठीक है। अब थोड़ी चीजें अपने को स्लोप के बारे में पढ़ना है। अभी मैं बताया स्लोप को जो है ना, स्लोप को एम से डिनोट करते, ठीक है। एक बात ये है स्लोप को, स्लोप का और एक नाम क्या है, स्लोप का ग्रेडियंट है, ठीक है ठीक है ठीक है। अब हमारा स्लोप जो है पॉजिटिव भी होता है, हमारा स्लोप नेगेटिव भी होता है। अब मैं बताऊं, मैं स्लोप के बारे में बता रहा हूँ दूसरे स्लोप हमारा जो है पॉजिटिव हो रहा, कब हो रहा, जब एंगल ना एक्यूट हो। अब ये थीटा देखो, आप यहाँ पे थीटा थीटा, ये एंगल कौन सा एक्यूट है, अरे राइट ना, राइट वाई प्लेन है, ये लाइन है, ये लाइन का स्लोप मालूम कर रहे हैं। Positive direction of X axis के साथ एंटी क्लॉकवाइज में ये जो एंगल बनेगा एक्यूट बनेगा, मींस ये थीटा जो रहेगा लेस देन क्या रहेगा, 90 रहेगा, तो ये एक्यूट होगा। जब एंगल हमारा एक्यूट रहेगा तो स्लोप क्या होगा, पॉजिटिव होगा। स्लोप क्या होगा, पॉजिटिव, पॉजिटिव रहेगा क्या स्लोप, कब, जब हमारा एंगल क्या हो, एक्यूट हो, यानी थीटा एक्यूट हो, राइट ना। अगर एक्यूट के बजाय ये थीटा ऑब्ट्यूज हो, जैसे मान के चलो ये एक्स वाई प्लेन है, ये एक्स वाई प्लेन है, लाइन ऐसे पास हो रही, लाइन ऐसे पास हो रही। अब देखो positive direction of X axis के साथ एंटी क्लॉकवाइज में एंगल को मेजर कर रहा हूं मैं, ये थीटा है समझो। अब ये एक्यूट नहीं है, ये एक्यूट नहीं है, आप यहाँ मेजर करके देखो ये लगभग 130, 135 बैठेगा, एक्यूट नहीं है, ऑब्ट्यूज है। जब ऑब्ट्यूज रहेगा, जब ऑब्ट्यूज रहेगा तो तब हमारा स्लोप जो है नेगेटिव होगा। कब, ऑब्ट्यूज पर। ऑब्ट्यूज कब होता बोलो, बोलो 180 से जो है थीटा क्या रहना, लेस रहना, और 90 से ग्रेटर देन रहना, राइट ना। वैसे भी अपने को मालूम अगर एएसटीसी की बात करा मैं, यहाँ पे क्या बढ़ता, पाई बाई टू मीन्स यहाँ पे 90 डिग्री होता और यहाँ पे 180 होता, या 270 होता और यहाँ पे 360 होता। अपने को मालूम, अपने को मालूम ये सेकंड क्वाड्रेंट है, सेकंड क्वाड्रेंट में टेन नेगेटिव होता है, टेन नेगेटिव होता है, राइट ना। मीन्स 90 से 180 के इन बिटवीन, 90 से 180 के इन, 90 से 180 के इन बिटवीन हमारा जो है टेन क्या होता है मालूम है, नेगेटिव होता है, राइट ना। ठीक है ठीक है, दो बातें बोले हम, स्लोप पॉजिटिव है कब है, एक्यूट एंगल के लिए, स्लोप नेगेटिव है कब है, ऑब्ट्यूस एंगल के लिए, ठीक है ठीक है, स्लोप को एम से डिनोट करते, ठीक है ठीक है ठीक है। इसके साथ, इसके, इसके साथ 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 हमारा जो है tan 90 means not defined, not defined means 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 Y axis पर हमारा वाई एक्सिस पर जो है, वाई एक्सिस पर जो है स्लोप जो है नॉट डिफाइन है, स्लोप नॉट डिफाइन है, राइट ना। देखो ये वाई एक्सिस है, वाई एक्सिस, अरे पूरा ऐसा यूं है, पूरा यूं है, ये पूरा यूं है, कुछ भी स्लोप ही नहीं बना। स्लोप के लिए कुछ तो भी झुकाव होना, इंक्लिनेशन ऐसा ऐसा होना, ये वाई एक्सिस है। मैं बोलूंगा मैं वाई एक्सिस रहने दे, ये एक्स वाई प्लेन है समझो, यहाँ पे वाई है, वाई एक्सिस रहने दे, ये वाई एक्सिस के जो भी पैरेलल लाइन रहने दे, जो भी पैरेलल लाइन रहने दे, हम वाई एक्सिस को वर्टिकल लाइन बोलते हैं, मींस वर्टिकल लाइन पर हमारा स्लोप जो है नॉट डिफाइन होता है। क्या? वर्टिकल, वर्टिकल लाइंस पर हमारा जो है स्लोप जो है नॉट डिफाइन होता है। अरे बात समझ में ना, ठीक है, एक बात हम यहाँ पे बताए आपको, राइट राइट राइट, ठीक है ठीक है ठीक है। फिर ये एक्स एक्सिस है, एक्स एक्सिस आपने को मालूम टेन जीरो क्या होता बोलो, अरे टेन जीरो क्या होता, टेन जीरो जीरो होता है, राइट ना। एक्स एक्सिस पे यानी ये एक्स वाई प्लेन है, या आपकी एक्स एक्सिस है, एक्स एक्सिस पे स्लोप जीरो है, कुछ भी नहीं, ऐसा है यूं सीधा, कुछ भी नहीं, चुप यूं है। अरे यानी स्लोप के लिए कुछ तो यूं यूं, कुछ तो यूं, इधर इधर तो होना पड़ेगा ना। एक्स एक्सिस या एक्स एक्सिस के पैरेलल जो भी लाइन रहने दे, हम एक्स एक्सिस वाली लाइन को क्या बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल बोलते हैं। तो हॉरिजॉन्टल लाइन का स्लोप क्या है, जीरो है। बात को यहाँ पे लिखूंगा मैं, horizontal, horizontal line, horizontal line का स्लोप क्या है बोलो, जीरो है, राइट ना, ठीक है। इतनी बातें बताएं हम। स्लोप निकालने के लिए फार्मूला क्या बैठा, m equal to tan theta बैठा। देखो कब बैठा ये, एक्स वाई प्लेन ये है आपका, एक्स वाई प्लेन ये है, एक लाइन है समझो, लाइन है, एक लाइन है। Positive direction of X axis के साथ एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जो एंगल बन रहा थीटा, थीटा, उस पर अगर हम टेन अगर मालूम करें, देखो सीधा सीधा स्लोप मालूम होता। तो हमारा फार्मूला क्या आ गया, m equal to tan theta. बात को मैं यहाँ पे लिखूंगा m equal to tan theta. कब मालूम हो रहा है ये, एंगल अगर गिवन रहा तो कैसा रहना हो, positive direction of X axis के साथ एंटी क्लॉकवाइज में, तो सीधा सीधा हम स्लोप मालूम करने के लिए टेन फंक्शन ले लेते, ठीक है। इन केस अगर एंगल गिवन नहीं है, पॉइंट्स अगर गिवन रहे तो छोटा सा डेरिवेशन है, मैं बताऊंगा, ठीक है। उससे पहले मैं फाइनल जो है स्लोप के बारे में जो डिस्कस किया हूं बताऊंगा मैं। स्लोप को जो है स्मॉल एम से डिनोट करते हैं, स्लोप का और एक नेम है ग्रेडियंट है, ठीक है। एक्स एक्सिस अगर रहा, एक्स एक्सिस को हॉरिजॉन्टल लाइन बोलते हैं, या एक्स एक्सिस के पैरेलल जो भी लाइन रहते वहां पे स्लोप जीरो होता, डिटेल में डिस्कस करा मैं। वाई एक्सिस, वाई एक्सिस को वर्टिकल लाइन बोलते हैं, या वाई एक्सिस के जो भी पैरेलल लाइन रहेंगी वहां पे हमारा स्लोप जो है नॉट डिफाइन होता। स्लोप हमारा पॉजिटिव हो रहा, कब हो रहा, एक्यूट एंगल पे हो रहा। स्लोप नेगेटिव हो रहा, कब हो रहा, ऑब्ट्यूस एंगल पे हो रहा। अगर एंगल गिवन रहा, ये एक्स वाई प्लेन है, ये आपकी लाइन है, एंगल गिवन है positive direction of X axis के साथ, तो वहां पे इस लाइन का स्लोप मालूम करने के लिए सीधा सीधा हम क्या लेते हैं, टेन थीटा लेते हैं, ठीक है, ठीक है। सारी चीजें यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करी हम। अब मान के चलो एंगल गिवन नहीं है तो स्लोप कैसे लाना, उसके लिए उसके लिए जो है छोटा सा डेरिवेशन है, उसको मैं बताऊंगा, यहाँ पर बताऊंगा, ठीक है।
ये क्या लिखा है मैं हेडिंग यहाँ पे, slope of a line passing through two points. क्या यानी अब एक्स वाई प्लेन ये है, ये एक्स वाई प्लेन है मेरा, ये एक्स, ये वाई एक्सिस है, ये लाइन है, ये लाइन का स्लोप मालूम करना है। अब एंगल गिवन नहीं है, अगर इनकेस एंगल गिवन रहता तो हम देखते हैं सबसे पहले कि वो positive direction of X axis के साथ क्या एंटी क्लॉकवाइज बना रहा, अगर एंटी क्लॉकवाइज बना रहा तो सीधा सीधा टैन लेते हैं हम, लेने के बाद जो है सीधा सीधा इस लाइन का स्लोप आता, ठीक है। अब ये लाइन का स्लोप मालूम करना है, एंगल गिवन नहीं है, मान के चलो पॉइंट्स गिवन है, क्या पॉइंट्स गिवन है पी और क्यू, तब इस लाइन का स्लोप क्या होता है। एक छोटा सा यहाँ पे एक डेरिवे, छोटा सा एक डेरिवेशन है, बताऊंगा मैं। फार्मूला बैठता y two minus y one divided by x two minus x one, slope को एम से डिनोट करते। टू पॉइंट्स अगर गिवन रहे तो ये फार्मूला बैठता। मैं छो-, मैं यहाँ पे बताऊंगा आपको, डिटेल में बताऊंगा मैं, ठीक है। Slope of a line, line का slope passing through two points, जब टू पॉइंट्स से अगर लाइन पास हो रही, एंगल गिवन नहीं रहे तो स्लोप मालूम करने का। अ, मान के चलो पी पॉइंट्स है मेरे पास एक्स वन वाई वन और क्यू है एक्स टू वाई टू, बात को यहाँ पे लिखा हूं मैं, let P x one y one and Q x two y two be two points on non vertical lines. Line कैसे है, नॉन वर्टिकल है। अ, ये एक्स वाई प्लेन है, ये लाइन कौन सी होती है, वर्टिकल होती है। एक्स वाई प्लेन है, ये जो लाइन एल बनाई हूं मैं ये नॉन वर्टिकल, ये नॉन वर्टिकल लाइन है, नॉन वर्टिकल लाइन, ठीक है। एल उस इंक्लिनेशन इज थीटा, इस लाइन का जो इंक्लिनेशन यानी झुकाव जो है वो थीटा है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। एंगल यहाँ पे गिवन नहीं है, यहाँ एंगल यहाँ पे गिवन नहीं, थीटा कितना है क्या नहीं कि नहीं मालूम, पॉइंट्स गिवन है तो फार्मूला क्या बनता वो है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करूंगा मालूम मैं, छोटा सा यहाँ पे वर्किंग है, ठीक है। क्यू से ना एक परपेंडिकुलर ड्रा कर रहा हूं मैं एक्स एक्सिस पे, तो सीधा सीधा यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रा हो रहा है एक्स एक्सिस पे, उसका नाम रख दे रहा हूं मैं, आर रख दे रहा हूँ, ठीक है, ठीक है। ये 90 डिग्री फॉर्म हो रहा है, ठीक है। पी से एक परपेंडिकुलर ड्रा कर रहा हूं मैं किस पर, क्यू आर लाइन पर, ये क्यू आर लाइन थी ना, ठीक है, यहाँ पे 90 डिग्री हुआ। बात को यहाँ पे लिखा मैं, ड्रा परपेंडिकुलर क्यू से are to x axis and P से एम, यहाँ पे नाम दे दो एम दे दो, क्या दो यहाँ, यहाँ पे नाम दे दो एम दे दो, ठीक है। पी से M perpendicular to R Q, R Q, ठीक है, ठीक है, ठीक है। बहुत सिंपल वैसे छोटा सा डेरिवेशन है, ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे हम, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आप, ओ से लेकर आर तक, ओ से लेकर आर तक क्या एक्स टू है, यस राइट ना, ओ से आर तक कितना डिस्टेंस है एक्स टू, बात को यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं एक्स टू, ठीक है। अगर मैं यहाँ थोड़ी देर के लिए समझाने के लिए यहाँ पे लाइन बनाया समझो, लाइन बनाया समझो, आ, आपको मैं अगर यहाँ पे क्या तो भी एक नाम दिया, मान के चलो यहाँ पे अगर मैं आपको नाम दिया एक्स दिया समझो, ओ से एक्स तक क्या एक्स वन है, यस। ओ से एक्स तक क्या एक्स वन है, यस। तो यहाँ पे एक्स वन बताऊंगा मैं, एक्स वन, एक्स वन, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ज्यादा दिमाग खराब कर लेने का नहीं है। आर से क्यू तक कितना डिस्टेंस है, वाई टू है, अरे है ना, देखो आप आर से क्यू तक कितना है, वाई टू है, यहाँ से यहाँ तक वाई टू है। आर से एम, आर से एम मीन्स ये वाला देखो आप, पी से एक्स, पी से एक्स तक कितना है डिस्टेंस, वाई वन है, तो आर से एम तक, आर से एम तक ये भी क्या होगा, वाई वन होगा, वाई वन होगा, राइट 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 राइट, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब थोड़ा समझना है, थोड़ा समझना है। इन ट्रायंगल, ट्रायंगल को देखो, इन ट्रायंगल कौन सा ट्रायंगल, पी एम क्यू, क्या पी एम क्यू, ये ट्रायंगल को देखो आप, यहाँ पे एंगल थीटा है तो यहाँ भी एंगल क्या होता है बोलो, थीटा होता। अरे राइट ना, कैसे बोलो, अब मान के चलो ये एक्स वाई प्लेन है आपका, ये लाइन है, यहाँ से एंगल मेजर करो थीटा होगा, या मान के चलो यहाँ पे मैं लाइन ले रहा हूँ, फिर ट्रांसवर्सल, ट्रांसवर्सल समझो इसको, क्योंकि ये दोनों लाइन आपस में पैरेलल है, तो ये, ये एंगल ये एंगल इक्वल होता, राइट ना, ये लाइन ये लाइन आपस में पैरेलल है, इसको ट्रांसवर्सल समझो, ये थीटा जो है ये भी यहाँ पे थीटा होता, क्योंकि लाइन का झुकाव तो सेम ही है ना, एंगल यहाँ पे देखो यहाँ पे देखो, ठीक है ठीक है ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे in triangle P M Q, P यहाँ पे है, एम यहाँ पे है, क्यू यहाँ पे है, ठीक है ना, ठीक है। टेन थीटा ले रहा हूँ मैं, एंगल ये ले रहा हूँ, देखो theta, tan theta, tan theta, tan theta, tan की प्रॉपर्टी क्या होती है, परपेंडिकुलर बाय बेस। अब थीटा ये है तो परपेंडिकुलर क्या बढ़ता, क्यू एम बढ़ता, क्या बढ़ता, Q M divided by base, base क्या बढ़ता, पी एम बढ़ता, बेस क्या बढ़ता, पी एम बढ़ता, ठीक है ठीक है ठीक है। अब समझना है समझना है, यहाँ पे देखो क्यू एम, क्यू एम यानी इतनी लाइन, ये ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस अपने को नहीं मालूम, लेकिन ये डिस्टेंस मालूम, क्यू से आर तक कितना है, वाई टू है, और एम से आर तक वाई वन है, यानी पूरे में से ये अगर मैं अगर डिवाइड किया तो ये वाला डिस्टेंस आता, मैं लिखूंगा इसको Y two minus Y one upon, बरोबर ना, राइट, क्यू एम, क्यू एम ये है, डिस्टेंस नहीं मालूम, क्यू आर मालूम है कितना है, वाई टू है, और ये मालूम है वाई वन है, पूरे में से ये वाला माइनस कर रहा हूं मैं तो ये वाला मिल जाएगा, तो क्या हो Y two minus Y one divided by base, base कितना है P M, P M, P M, ये डिस्टेंस नहीं मालूम मेरे को, ये यहाँ से यहाँ तक एक्स टू है, यहाँ से यहाँ तक एक्स वन है, यहाँ से यहाँ तक एक्स टू में अगर ये माइनस करा तो ये डिस्टेंस आ, आ जाएगी, तो डिवाइडेड बाई क्या होगा बोलो, x two minus x one, सीधा सीधा फार्मूला आ गया। हमारा फार्मूला क्या बना, एम क्या है, स्लोप क्या है, Y two minus Y one divided by X two minus X one. कब है, जब पॉइंट्स गिवन हो, एंगल नहीं गिवन है तो ये फार्मूला बनेगा, छोटा सा यहाँ पे डेरिवेशन होगा, ठीक है ठीक है। अगर मान के चलो मैं यहाँ पे और एक केस बता रहा हूँ, दो केसेस यहाँ पे बनती हैं, ये एक्स वाई प्लेन है आपका, ठीक है, ये लाइन जो पास थी अक्यूट हुआ है, एंगल क्या बैठा, अक्यूट बना, अक्यूट बना। अब मान के चलो लाइन ऐसे पास हो रही, अब ये एंगल जो होगा, अब जो ये, ये एंगल होगा ऑब्ट्यूज होगा, अब ये अक्यूट हो, ऑब्ट्यूज होगा। मान के चलो यहाँ पे पी पॉइंट है, यहाँ पे क्यू पॉइंट है, समझो थो-, थोड़ा सा जो है डेरिवेशन हटकी है, लास्ट में पॉइंट माइनस और कॉमन लेने के बाद लास्ट में फार्मूला यही बनेगा। एंगल थीटा एक्यूट हो या ऑब्ट्यूज हो, हमारा जो है टू पॉइंट्स अगर गिवन रहे तो फार्मूला ये बनेगा। अरे हम एंगल की बात ही नहीं करें, हम टू पॉइंट्स की बात करें, टू पॉइंट्स गिवन है P one Q one, angle यहाँ थीटा एक्यूट रहने दे या ऑब्ट्यूज रहने दे, इससे लेना देना क्या भी नहीं, टू पॉइंट्स अगर गिवन रहे तो ये फार्मूला है स्लोप निकालने का। अगर एंगल गिवन रहा तो क्या बोला मैं, m equal to tan theta, right. बहुत सिंपल वे से डिस्कस किया मैं। कंडीशंस देखना है हमें पैरेलल एंड परपेंडिकुलर लाइंस के, ठीक है ना, in terms of their slope, ठीक है। अ, क्या लिखा हूं मैं यहाँ पे, conditions For parallel and perpendicular of lines in terms of their slope, ठीक है, ठीक है। If the line L1 is parallel to L2, इस बात को समझेंगे हम, मैं यहाँ पे बताऊंगा मैं, अ, मान के चलो ये एक्स वाई प्लेन है आपका, ये एक्स एक्सिस है आपकी, ये वाई एक्सिस है। लाइन आपस में क्या है, लाइन आपस में क्या है, पैरेलल है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा बनाऊं, दो लाइन बनाऊं मैं, मान के चलो एक लाइन ये है आपकी और एक मान के चलो ये है दूसरी लाइन, ये एल वन है समझो, तो इसका स्लोप सपोज करो आप, आ, क्या है इसका स्लोप, अल्फा है समझो, ठीक है। ये लाइन आपकी एल टू है तो इसका स्लोप मान के चलो इसका बीटा है समझो, ठीक है ना। ये लाइन एल वन है तो इसका स्लोप मान के चलो एम वन है, ये लाइन एल टू है इसका स्लोप मान के चलो एम टू है, ठीक है ना, ठीक है। पैरेलल है एल टू की, यानी एल वन जो लाइन है पैरेलल है किसकी है, एल टू की है। तो स्लोप क्या होता है वो देखना है, कंडीशंस देखना है हमारे को। L one, slope of L one देखो आप, slope of L one, slope को एम से डिनोट करते हैं एम वन, ठीक है। एंगल गिवन है ना, सीधा सीधा टेन अल्फा, राइट ना, ठीक है। आ, फिर इसके बाद देखो slope of L two, slope of L two क्या बोला हूं मैं, एम टू बताया हूं मैं, और एंगल गिवन है ना तो क्या लेते हैं हम, टेन बीटा, टेन बीटा लेते हैं, ठीक है ना। आ, देखो यहाँ से मान के चलो जो एंगल बैठ रहा वो यहाँ से भी वही बैठेगा एंगल, मेरी बात समझ रहे हैं ना आपको, मेरी बात समझना है आपको। आ, मान के चलो मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा मैं, ये एक्स वाई प्लेन है समझो आपका, ये एक्स एक्सिस है, ये आपका वाई एक्सिस है, ठीक है। एक लाइन यहाँ पे है समझो और एक इसी के पैरेलल लाइन है समझो। अब मान के चलो ये लाइन, इसका अगर एंगल 45 है समझो, तो ये यहाँ से मेजर करे 45 है, इसको यहाँ से मेजर करो तो ये भी 45 होगा, राइट ना। एक्स वाई प्लेन है, ये लाइन कितना 45 है, ये लाइन बजाय यहाँ से मैं यहाँ पे इसके पैरेलल बना रहा हूँ, ये इधर भी 45 है, इधर भी 45 है, तो यहाँ जो एंगल है वो यहाँ भी वो एंगल है, यानी यहाँ पे जो स्लोप है उसका वो यहाँ भी वो है, राइट ना। तो मैं बोलूंगा मैं पैरेलल लाइन में स्लोप्स आर इक्वल, तो यहाँ पे क्या आएगा बोलो, tan alpha equal to tan beta, means finally M one जो है एम टू के इक्वल होगा। ये बात समझ रहे हैं ना आप। तो फाइनली मैं यहाँ पे लिखा hence two non vertical lines L one and L two are parallel, कब, if and only if their slopes are equal. बात समझे ना, एक्स वाई प्लेन पे एक लाइन लिया एल वन, इसका स्लोप मान के चलो एम वन है, एक लाइन लिया एल टू, उसका स्लोप एम टू है, ये एंगल अल्फा बना रही है, बीटा बना रही है। देखो आप यहाँ पे ये जो एंगल है, ये लाइन का जो एंगल बैठेगा, आप सपोज करो 135 है, तो इस ये लाइन का भी एंगल जो है 135 रहेगा। अगर इसका 135 है, क्यों लाइन पैरेलल है, आप बात समझना है आपको। एक्स वाई प्लेन है, ये लाइन है, इसका एंगल में 30 है समझो, इसके, आ, इसके पैरेलल और एक लाइन ड्रा कर रहा हूँ मैं, इसका भी एंगल 30 होगा, एंगल सेम है तो स्लोप भी सेम है, तो स्लोप्स इक्वल है। कब है, M one equal to M two, कब, फॉर लाइन्स क्या रहना, लाइन्स क्या रहना, पैरेलल रहना, अरे राइट ना, ये पैरेलल लाइन की कंडीशन है। तो इतना बस इतना माइंड में बिठा लो आप कि अगर लाइंस अगर पैरेलल है तो स्लोप इक्वल है, ठीक है। अगर परपेंडिकुलर अगर लाइंस हुए तो क्या कॉन्सेप्ट बनता वो डिस्कस करेंगे हम, ठीक है ना, यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूं मैं।
कंडीशंस देखना है किसकी, L one and L two are perpendiculars, ठीक है। हम समझेंगे बात को, हम फील करेंगे हर कॉन्सेप्ट लॉजिक को फील करेंगे हम। मान के चलो ये आपका एक्स वाई प्लेन है, ये एक्स एक्सिस है आपका और ये आपका वाई एक्सिस है। अभी हम इससे पहले पैरेलल लाइन का देखे थे, अब किसका देख रहे हैं हम, परपेंडिकुलर लाइंस का देख रहे हैं। सपोज करो एक लाइन यहाँ से पास हो रही है समझो, ये लाइन एल वन है समझो आपकी, ठीक है। इसका स्लोप मान के चलो एम वन है समझो, ठीक है। दूसरी लाइन इसकी परपेंडिकुलर है, कैसा है इसके परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर बनाओ मैं ऐसे बना रहा हूँ परपेंडिकुलर, थोड़ा एक्सटेंड करो इधर। ये लाइन आपकी मान के चलो एल टू है समझो, इन स्लोप कितना बना रही एम टू, यहाँ पे नाइन्टी डिग्री फॉर्म हो रहा है। अरे बात समझ रही है ना, या तो देखो इधर देखो ये परपेंडिकुलर लाइन, परपेंडिकुलर वो तो 90 डिग्री फॉर्म करता है। किस पे है ये, एक्स वाई प्लेन पे है, किस पे है, एक्स वाई प्लेन पे है। मैं कुछ इस वे से बनाया हूं मैं, ठीक है। एक लाइन एल वन है, उसका स्लोप एम वन है, ये यहाँ से एंगल जो बनाएगा क्या बनाएगा, अल्फा बनाएगा, ठीक है। और ये यहाँ से जो एंगल बनाएगा ये बीटा बनाएगा, मान के चलो, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब हमें कंडीशन देखना है कि पैरेलल लाइन परपेंडिकुलर लाइन में स्लोप क्या होगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अपन देखेंगे अब ये जो है ये 90 डिग्री फॉर्म हुआ तो ये भी 90 होगा, राइट ना, क्यों, वर्टिकली अपोजिट एंगल है, ठीक है ना। ये 90 है तो ये भी 90 है, ये जो भी एंगल है ये भी वही एंगल होता है, राइट ना, इन इसके इक्वल होता है, इन इसके इक्वल होता है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब अगर आप यहाँ पे देखिए जरा, यहाँ पे देखिए जो ट्रायंगल देखो, यहाँ पे ट्रायंगल, ये जो ट्रायंगल है मैं जो मार्क कर रहा हूँ मैं, मान के चलो ये ए है, ये बी है, ये सी है समझो, ठीक है। उस ट्रायंगल को मैं थोड़ा जूम करके मैं यहाँ पे लिखूँ, मैं वो यहाँ पे बता रहा हूँ मैं, ए बी सी, यहाँ पे ए है और यहाँ पे क्या है आपका बी है और यहाँ पे सी है। ए पे क्या बैठे, क्या फॉर्म हुआ है 90 डिग्री, और बी पे क्या वॉल्यूम है, अल्फा वॉल्यूम है, और यहाँ सी पे यानी एक्सटीरियर एंगल कितना है, बीटा है। हमें एक्सटीरियर एंगल की प्रॉपर्टी मालूम, क्या बीटा जो है इक्वल होता है sum of opposite interior angle के, तो बीटा का जो है अपोजिट, बीटा के अपोजिट सम एंगल कौन से है, एक कौन सा है 90 है प्लस अल्फा है, राइट ना। कहाँ से ले हम ये, सम ऑफ एक्सटीरियर एंगल की प्रॉपर्टी है, बीटा जो एंगल है यानी ये वाला एक्सटीरियर एंगल, ये इक्वल होता है sum of opposite to interior angle के, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ से देखो क्या कॉन्सेप्ट आएगा, तो मैं बताऊंगा यहाँ पे, therefore therefore beta equal to क्या होगा, 90 प्लस अल्फा होगा। क्यों, बीटा एक्सटीरियर एंगल था, एक्सटीरियर एंगल जो है यहाँ पे सम ऑफ इंटीरियर एंगल के बराबर होता है। मैं बात लिखूं मैं बाई एक्सटीरियर। आप एक काम करो, टेन बोथ साइड में टेन ले रहा हूं मैं, देखो क्या होता है, देखो टेन बीटा इक्वल टू ये क्या होता है बोलो, टेन नाइनटी प्लस अल्फा, ठीक है, ठीक है। आप देखो यहाँ पे देखो टेन बीटा रहंदे, टेन बीटा रहंदे, टेन नाइनटी प्लस अल्फा, यहाँ पे A S T C rule लगेगा, A S T C rule लगेगा। टेन नाइनटी प्लस अल्फा कौन सा क्वाड्रेंट, सेकंड, और सेकंड में अपने को मालूम टेन क्या होता है, नेगेटिव होता है, सीधा नेगेटिव, और ये 90 वाई एक्सिस का एंगल है, फंक्शन चेंज होता है, टेन के में होता है, कॉट में होता है, कॉट अल्फा, ठीक है, यहाँ तक है, ठीक है। और थोड़ी बातें यहाँ पे लिखूं मैं, एल वन लाइन है उसका स्लोप क्या है, एम वन है, एंगल क्या गिवन था, अल्फा था, तो सीधा सीधा ही टेन अल्फा आया, अरे राइट ना, ठीक है। एल टू लाइन है, दूसरी बात देखो एल टू लाइन है उसका स्लोप क्या बताऊं मैं, एम टू बताऊं मैं, एंगल क्या गिवन था, बीटा, तो क्या आता है, सीधा सीधा टेन बीटा आता, ठीक है ना। एक बात यहाँ पे, एक बात यहाँ पे, गिवन से लिखे हैं, ठीक है। अब देखो टेन बीटा, टेन बीटा कितना है मेरे पास, एम टू है, M two M two equal to minus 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 cot alpha को मैं लिखूंगा वन अपॉन में टेन अल्फा, अरे राइट ना, ठीक है। इसको सॉल्व करो आप, M two equal to minus one upon में टेन अल्फा, टेन अल्फा कितना है बताया मैं आपको, टेन अल्फा एम वन है, एम वन है, एम वन, सीधा सीधा आ गया है मेरा, सीधा सीधा, यानी ये ये कंडीशंस आ गए, किसकी कंडीशंस आ गई, परपेंडिकुलर रहा तो इसको थोड़ा अगर मैं अगर रीअरेंज करूँ मैं तो क्या होता बोलो, एम वन एम टू क्या होता माइनस वन, यानी दो लाइन का परपेंडिकुलर अगर लाइंस रहे तो उनका जो स्लोप का प्रोडक्ट जो है माइनस वन के बराबर आता। तो फाइनली मैं यहाँ पे बात लिखा मैं, hence two non vertical lines L one और L two non vertical lines थे, ठीक है, आर परपेंडिकुलर, यानी दो line non vertical perpendicular to each other है, if and only if their slopes are negative reciprocal of each other, negative reciprocal रहना, यानी तो यहाँ पे ये डिवाइड में था, इधर भी जाए तो M one M two minus one के बराबर आना, ठीक है ना, ठीक है। आ, तो हमने जितना भी स्लोप के बारे में बोला थोड़ा मैं रिकैप करूंगा मैं। आपका ये स्लोप है, स्लोप को आ, स्लोप का और एक नेम क्या है बताया मैं, ग्रेडियंट है बोला मैं, क्या है, ग्रेडियंट है बोला मैं, ठीक है, ठीक है। स्लोप को किससे डिनोट करते हैं बोले, एम से, स्मॉल एम से, ठीक है, ठीक है। एक्स एक्सिस पे, एक्स एक्सिस पे हमारा स्लोप क्या हो रहा, जीरो हो रहा। एक्स एक्सिस बोलो या एक्स एक्सिस के पैरेलल जो भी लाइन है, means horizontal, horizontal, horizontal lines पर स्लोप क्या होता, जीरो होता, ठीक है, ठीक है। फिर वाई एक्सिस पर, वाई एक्सिस पर हमारा स्लोप जो है नॉट डिफाइन होता, वाई एक्सिस बोलो या वाई एक्सिस के पैरेलल जो भी line means vertical, vertical, vertical line पर हमारा स्लोप जो है नॉट डिफाइन है, ठीक है। फिर हम आपको बोले हम आ, क्या बताएं हम, स्लोप हमारा पॉजिटिव होता बोले, कब होता बोले, एक्यूट एंगल पर होता बोले। फिर हम आप, आपको बताएं हम स्लोप हमारा नेगेटिव होता बोले, कब होता बोले, ऑब्ट्यूस एंगल पे होता बोले। फिर हम आपको फार्मूला बताएं हम, एंगल अगर गिवन रहा तो टेन थीटा लेते बोले, जैसा एक्स वाई प्लेन है ये लाइन है, एंगल अगर गिवन है, कैसा गिवन है ना वो positive direction of X axis के साथ एंटी क्लॉकवाइज में, एंटी क्लॉकवाइज में रहा तो टेन थीटा लेते। फिर हम आपको बताएं हम एंगल गिवन नहीं है, टू पॉइंट्स गिवन है समझो, ये लाइन है, यहाँ पे पी है, यहाँ पे क्यू है, टू पॉइंट्स गिवन है तो क्या बैठता है formula y two minus y one divided by x two minus x one बोल को बात बताए। ये लाइन एक्यूट के बजाय ऐसे पास हो कि ऑब्ट्यूज बना रही, अब इधर पी है इधर क्यू है समझो, तब भी यही फार्मूला जो है बैठता बोले। फिर हम आपको बताएं हम लाइन्स अगर आपस में पैरेलल है, एक लाइन एल वन है वो पैरेलल है एल टू के, तब जो है क्या कंडीशन बनती, स्लोप्स ना इक्वल होते, एम वन इक्वल है एम टू के, कब है लाइन्स क्या रहना, पैरेलल रहना, पैरेलल रहना, डिटेल में डिस्कस करें हम। फिर हम आपको बताएं हम लाइंस अगर आपस में परपेंडिकुलर है, एल वन परपेंडिकुलर है एल टू के, तो क्या होता है नेगेटिव रेसिप्रोकल, मींस मैं बोल सकता हूँ मैं दोनों का प्रोडक्ट, स्लोप का प्रोडक्ट जो है माइनस वन के बराबर हो, ठीक है। ये सारी चीजें स्लोप के बारे में हम डिस्कस करें हम। इससे पहले इससे हटके अगर देखिए तो डिस्टेंस फार्मूला भी बताया मैं, सेक्शन फार्मूला बताया इंटरनली का, फिर इसका special case mid point form भी देखिए हम, मिड पॉइंट फॉर्म और क्या देखिए एरिया ऑफ ट्रायंगल देखिए। ये सारी बातों को नोट करो आप वीडियो।